जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज की इस वीडियो में साइंस के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, किसी भी एग्जाम में साइंस के प्रश्नों का वेटेज अधिक होता है, इसलिए आज का यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है और अगर आपको इनमें से किसी भी प्रश्न का आंसर आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करते जाएंगे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, निर्वात में। प्रकाश का वेग अधिकतम निर्वात में होता है। डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखते हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि अगर आपसे पूछे कि प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने ज्ञात किया था, तो याद रखना है रोमन वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम प्रकाश के वेग को ज्ञात किया था। अगर आपसे पूछे कि प्रकाश की गति निर्वात में कितनी होती है, तो तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। सूर्य से प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में कितना समय लगता है, तो आठ दशमलव पंद्रह मिनट यानी कि आठ मिनट पंद्रह सेकंड लगते हैं। और याद रखना है माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, मानव नेत्र में आइरिस का क्या काम होता है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना, ये मानव नेत्र में आइरिस का काम होता है। चलिए इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को देखते हैं। तो प्रश्न है, मानव की आंख पर वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनता है? तो आपका जवाब होगा रेटिना पर। नेक्स्ट फैक्ट है, मानव आंख की रेटिना पर प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो वास्तविक तथा उल्टा बनता है। कई बार पूछा गया प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तीसरा फैक्ट है, स्वस्थ नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो 25 सेंटीमीटर की होती है। यानी कि पूछा रहा है स्वस्थ मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, काफी बार पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, यदि कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को नहीं देख सकता तो इस दोष को क्या बोलते हैं? निकट दृष्टि दोष बोला जाता है, जिसे मायोपिया भी बोला जाता है। यदि कोई व्यक्ति पास की वस्तुओं को नहीं देख सकता तो इस दृष्टि दोष को दूर दृष्टि दोष या हाइपरमेट्रोपिया भी बोला जाता है। सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तीसरा प्रश्न है, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? प्रत्येक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर करते जाना है ताकि आप सभी का जितना भी डाउट हो सारा डाउट क्लियर हो सके। तो भोजन का पाचन ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन अभिक्रिया है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसे ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी बोला जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मेंडल ने। पृथक्करण का नियम मेंडल ने दिया था। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? और फ्रेंड्स सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर जरूर देना है। तो फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? शैवाल का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि तरंगे किसमें नहीं चल सकती है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी निर्वात में। ध्यान रखना है, ध्वनि की तरंगे निर्वात माध्यम में नहीं चल सकती है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इससे रिलेटेड प्रश्न देखते हैं, जैसे कि ध्वनि की चाल अगर आपसे पूछे कि अधिकतम किसमें होता है तो ठोस में होता है। अगर ऑप्शन में ठोस ना मिले इस्पात मिले तो इस्पात भी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ध्वनि की चाल अधिकतम इस्पात में होती है। ध्वनि स्तर के मापन की इकाई डेसिबल होती है। तीसरा फैक्ट है, ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य प्रकृति की होती है। नेक्स्ट फैक्ट है, अवश्रव, यहाँ पे अव छूट गया, टाइपिंग एरर है। अवश्रव तरंगों की आवृत्ति पूछे तो 20 हर्ट्ज से कम होती है। और डॉपलर प्रभाव, एक प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में बार बार कि डॉपलर प्रभाव का संबंध किससे है, तो ध्वनि से। याद रखना है, काफी बार यह प्रश्न पूछा गया है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? आंसर करेंगे तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, केल्विन मान से अगर मानव शरीर का तापमान पूछे तो 310। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोगैस का मुख्य घटक क्या होता है? और फ्रेंड्स आपको प्रश्न के लेवल को देखकर भी पता चल गया होगा कि सारे प्रश्न मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट लेकर आया हूं, वही प्रश्न लेकर आए हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। मीथेन का फॉर्मूला पूछे तो सी एच फोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस वैज्ञानिक ने दूरबीन का आविष्कार किया था? काफी बार पूछा गया प्रश्न है। तो सही जवाब हो जाएगा गैलीलियो ने। गैलीलियो वैज्ञानिक ने दूरबीन का आविष्कार किया था। इससे संबंधित और प्रश्न को देखते हैं, जैसे कि टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो जे एल वियर्ट ने। थर्मस फ्लास्क का पूछे तो डिबार हो जाएगा और डायनामाइट का आविष्कार पूछे तो अल्फ्रेड नोबेल हो जाएगा। ये प्रश्न काफी बार पूछा गया है, डायनामाइट का आविष्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगर आपसे पूछे कि हमारा जो सूर्य है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो सूर्य जो है नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगर आपसे पूछे कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन ए, मंदक के रूप में। नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल, जिसे डी टू ओ भी लिखा जाता है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, इसका प्रयोग मंदक के रूप में किया जाता है। ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सूर्य का ताप किससे मापा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और फ्रेंड्स अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सभी लोग सेशन को दिल से एक बार जरूर लाइक करें।
तो सूर्य का ताप किससे मापा जाता है? पायरोमीटर से मापा जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि सूर्य में सबसे अधिकतम कौन सी गैसें होती है तो हाइड्रोजन, ठीक है, फिर हीलियम होती है। इससे रिलेटेड फैक्ट है, जैसे सूर्य ऊर्जा का निर्माण किससे होता है तो नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। ताप का एसआई मात्रक पूछे तो केल्विन होता है, ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, साबुन को जल में घुलने से पृष्ठ तनाव पर क्या फर्क पड़ता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी घट जाता है। साबुन को जल में घुलने से पृष्ठ तनाव घट जाता है। बीस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब खाली स्थान होता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी से अधिक, यानी कि साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। सी बिल्कुल सही जवाब है। इससे रिलेटेड फैक्ट है, दाब का मात्रक पूछे तो पास्कल होता है। वायुमंडलीय दाब की रीडिंग में अचानक अगर गिरावट आ जाए तो तूफान का सूचक होता है, याद रखना है। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायु दाब घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ल्यूमेन किसका मात्रक होता है? काफी बार पूछा गया प्रश्न है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ज्योति फ्लक्स का। ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है ल्यूमेन, याद रखना है। दाब का क्या होता है? पास्कल होता है। इससे रिलेटेड फैक्ट है, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है, याद रखना। अगर आपसे पूछे कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है तो दूरी की इकाई होती है। अगर आपसे पूछे कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है तो डायोप्टर होता है। देखिए यहाँ पे डायोप्टर लिखा गया है, टाइपिंग एरर है, डायोप्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस क्रिया के फलस्वरूप पौधों की ऑक्सीजन का निकास और कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण को फोटोसिंथेसिस भी बोला जाता है। पेड़ पौधों की पत्तियां हरे रंग की क्लोरोफिल के कारण होती है, यह भी ध्यान में रखना है। और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु आयन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? काफी बार पूछा गया प्रश्न है। तो न्यूटन की गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम कहलाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। न्यूटन वैज्ञानिक ने गति के तीन नियम को दिया था, जिसमें प्रथम नियम को जड़त्व का नियम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब कोई वस्तु दो समानांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बने हुए प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी? इसका सही जवाब हो जाएगा अनंत। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि आपसे पूछ सकता है दांत के डॉक्टर का दर्पण जो होता है वो कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण होता है। दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा दर्पण का उपयोग होता है? अवतल दर्पण का होता है। और पानी में हवा का जो बुलबुला बनता है वो अवतल लेंस की तरह कार्य करता है, ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु पाया जाता है? काफी बार पूछा गया प्रश्न है।
तो हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसका सिंबल होता है एफ ई। और इससे रिलेटेड प्रश्न है जैसे कि हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? तो ऑक्सीजन को ले जाना होता है। मानव शरीर में रक्त की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या बोला जाता है? डायलिसिस बोला जाता है। ये प्रश्न काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तीसरा है, रक्त दाब को किससे मापते हैं? तो स्फिग्मोमैनोमीटर से रक्त दाब को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दो रेल पटरियों के मध्य जोड़ पर एक छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? इसका रीजन है क्योंकि धातु गर्म करने पर फैलती और ठंडी होने पर संकुचित होती है। बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी ड्यूरामीटर। ड्यूरामीटर मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली है। अगर आपसे पूछे कि मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है तो 1400 ग्राम वजन होता है। इसका जो रेंज होता है 1350 से लेकर 1450 तक होता है, लेकिन आपको अक्सर एग्जाम में 1400 मिल सकता है, तो इसका राइट आंसर 1400 ग्राम हो जाएगा। और एक प्रश्न बनता है कि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? पीयूष ग्रंथि। याद रखना है, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि है, जो कि मस्तिष्क में ही पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। मानव शरीर में इंसुलिन कहाँ से उत्पन्न होता है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, मानव शरीर में इंसुलिन अग्नाशय से उत्पन्न होता है। अग्नाशय को पेनक्रियाज भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी बेलिस एवं स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द का नामकरण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। किस वैज्ञानिक को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है? सही जवाब है ऑप्शन डी अरस्तु। अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। तो चलिए सेशन के एंड में एक प्रश्न पूछते हैं, पोजिट्रॉन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? सही से प्रश्न को सुन लीजिए, पोजिट्रॉन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी, और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और ये वीडियो खत्म होने के 10 मिनट के अंदर जितने भी स्टूडेंट का इस प्रश्न का आंसर सटीक आंसर आएगा उसके आंसर को कम्युनिटी टैब में पोस्ट किया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।